बारीबन 17 किलोमेटर दूर इस ते आकल वुड फोसिल पार्ट और यहां पर आपको विबिन परकार के ट्रंक के फोसिल्स और टेरोफाइलम के फोसिल्स मिलेंगे यहां पर अवेलेबल है उसकी जो लेंथ है वो 13 मीटर इंटू 4 मीटर है वुड फोसिल्स है जो यह दर साथा है कि यह जिम्नोस्परमिक है जिम्नोस्परमिक प्लांट्स है जिनके ट्रंक है और इनकी लीफ भी है अब आप इस जाली में से यदि देखेंगे तो यह वो फोसिल्स पार्क के जो इसके ट्रंक के फोसिल्स है जिरासीन पीरिट्स की है यह एक है यह दूसरा वरी हाई लॉंगेस्ट फोसिल्स इस पूरे वुड फोसिल्स पार्क के अंदर तू साइट से और यहाँ पर तकरीबन साथ से आठ फोसिल्स प्रोटेक्ट किये गए है प्रिजर्ब किये गए है यह जो आप हट देख रहे हैं इस हट के नीचे इनको जालियों में सेट किया गया है और साथ ही साथ इको टूरिज्म है जियो टूरिज्म डवलप करने के लिए आप देखेंगे यह मैं आपको एक हट दिखा रहा हूं यह एक वुड फोसिल्स पार्क के अंदर रेस्ट एरिया है जहां पर कोई भी टूरिस्ट आकर के रेस्ट क को देखें तो इस वुड फोसिल्स पार्क के अंदर कई सारी पांट्स की लिविंग स्पीसीज भी अविलेबल है और मोस्टली जो लिविंग स्पीसीज है अभी रेनी सीजन गया ही है यहां पर ग्रास बहुत जादा है जैसे आप यहां पर देख सकते हैं यह लेमन ग्रास कोश्टली जो अट्रक्टिव है इस पूरी फोसिल्स पार्क के अंदर वो यहां पर पाए जाने वाले गूगल के प्लांट है अगर आप इस साइट पर गूगल के प्लांट को अब्जर्ब करेंगी तो साइद यह आपने को ऐसा गूगल का प्लांट देखा होगा जिसमें इतनी सारी लीफ हो यहां पर कोई ऐसा गूगल का प्लांट नहीं है जो विदाउट लीफ है और भी कई सारी स्पीशीज है अभी आप देख सकते हैं कि पूरी पूरा यह पार्क वो ग्रीन हो चुका है चारों तरफ ग्रासेज की बहुत सारी विराइटीज अविलेबल है चाहे वो सेमन गास को लेकर के हो चाहे वो इस लेमन ग्रास को लेकर हो चाहे यह डिजीटेल अरिया हो और भी कई सारी ग्रासेज और बहुत स्पीशी अग्राइटीज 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 यह जो फोटोग्राफ्स या यह जो वीडियो में आप देख रहे हैं ये है वेस्टन राजस्तान की सबसे फैमस ग्रास लेशुरेस जैसे सामाने बाशा में शेवन ग्रास कहाते हैं